नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त संचित, स्वागत करता हूं knowledge gate यूट्यूब चैनल पे। इस प्लेलिस्ट में बात कर रहा है compiler design की और डिस्कशन बहुत शानदार हो रहा है, उसी डिस्कशन को आगे लेके चलेंगे। हम एल आर ज़ीरो पढ़ चुके हैं, एस एल आर वन पढ़ चुके हैं, उसके बाद सी एल आर वन जो सबसे पावरफुल था वो भी पढ़ चुके हैं। अभी समय है सी एल आर वन को ऑप्टिमाइज करने की कोशिश करने का, बहुत ज्यादा खर्चा उसने कर दिया था और एक इंटरमीडिएट सॉल्यूशन पे आने का, एक एक्सेप्टेबल सॉल्यूशन पे आने का, और उस एक्सेप्टेबल सॉल्यूशन का नाम है L A L R one parser, या कि जिसको अगर डिटेल में बोलूं lookahead lr parser. तो एल आर parser की क्या कहानी है, क्या ऑब्जर्वेशन है, जल्दी से आपको चैप्टर्स बता देता हूँ वीडियो के। तो आ, सबसे पहले बात करूंगा एग्जाम्पल वन, एग्जाम्पल टू, एग्जाम्पल थ्री, तीन एग्जाम्पल से पूरी बात समझा दूंगा। और एग्जाम्पल अगेन यही समझने के लिए कि किस किस केस में आ, जो एल आर वन है उसको एल एल आर वन में रिड्यूस कर सकते हैं, किस किस केस में नहीं कर पाएंगे। ये सब करने के बाद ऑटोमेटिकली आपको क्या कंक्लूजन निकलेगा और पावर कंपैरिजन पूरी बॉटम अप फैमिली में या इन जनरल पूरी पार्सिंग फैमिली में ये क्या पोजीशन अपनी बनाएगा। एंड then as usual जो हमारा रिचुअल है, will have a homework question. तो अगेन पहले आर्ग्यूमेंट शुरू करते हैं। देखिए डिस्कशन क्या है, प्रॉब्लम क्या है सी एल आर वन के साथ, ये काम कर ही क्यों रहे हैं। तो दोबारा आपको याद दिला रहा हूँ, लॉजिक ये है सर, सी एल आर वन ने गंदगी फैला दी थी बहुत ज्यादा। बहुत सारे ऐसे प्रोडक्शंस थे जो मल्टीपल टाइम रिड्यूस कर रहे हैं because of the different follow part. और मैं दोबारा याद दिला रहा हूँ, लास्ट वीडियो में हमने तो छोटा सा एग्जांपल लिया था। अगर प्रैक्टिकल जो प्रोफेशनल लैंग्वेजेस है, सी है, सी प्लस प्लस है, जावा, फोर्ट्रान, पाइथन, कोई भी लैंग्वेज आप ले, अगर आप ऐसा करने लगेंगे डिफरेंट डिफरेंट फॉलो की वजह से अलग अलग बार रिड्यूस करेंगे तो costing is going to be there at the next level. तो अब हमें कोशिश करनी चाहिए कि जो डिफरेंट डिफरेंट आपने इस तरह के केसेस लिए कि बाकी सब एकदम सेम है, दो क्लोजर है उनमें सब कुछ सेम है लेकिन फॉलो डिफरेंट है, क्या उनको मर्ज कर सकते हैं क्या? ये अप्रोच पे काम करता है एल एल आर वन। तो अगर यहां से देखें तो what we do now, we do try to combine those production part in the common, you know part is common, production part जिसमें कॉमन है and the follow part is different, है ना। अब मजे की बात क्या है, कभी कभी ये जो मर्जिंग हम करते हैं, कभी कभी ये मर्जिंग हो जाती है और मर्जिंग होने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती। कभी कभी आपको समझाऊंगा मर्जिंग होने का स्कोप ही नहीं होता कि बाय चांस ऐसा हुआ कि कहीं भी दो क्लोजर सेम आए नहीं तो फिर कैसे मर्ज करेंगे। और तीसरा केस ये है कि कभी कभी हम देखते हैं कि हम जब मर्ज करने जाते हैं तो क्लैश हो जाता है, तो कंफ्लिक्ट हो जाता है। तभी तो ये है ना कि सी एल आर वन ज्यादा पावरफुल है, उस केस में आप बोलोगे नहीं L L R one possible नहीं है, सी एल आर वन ही हमें बनाना पड़ेगा। तीनों केस हर वीडियो पे मैं बात बोल रहा हूं, हर टॉपिक पे पहली और आखिरी वीडियो है, तो तीनों केस विद एग्जांपल आपको समझाता हूं, आ, क्या अंडरस्टैंडिंग क्या डिटेलिंग है, एक एक करके देखिएगा। एक और कंक्लूजन है, ये भी बड़ा कंक्लूजन अभी बोल देता हूं, वो क्या, बाद में विद एग्जांपल आप समझेंगे। अगर सी एल आर वन में एस आर कंफ्लिक्ट नहीं है, यानी कि शिफ्ट रिड्यूस कंफ्लिक्ट नहीं है, तो जब मैं मर्ज करने की कोशिश करूंगा ना तो एल ए एल आर वन में कभी शिफ्ट रिड्यूस क्लैश नहीं आ सकता, ये पता है हमें पहले से। अभी देखेंगे तो आप समझ भी जाएंगे क्यों, अभी मैं क्या है वो बता रहा हूं। कभी ऐसा क्लैश नहीं आएगा। लेकिन, लेकिन ऐसा जरूर हो सकता है कि रिड्यूस रिड्यूस कंफ्लिक्ट नहीं है, लेकिन जब मैं मर्ज करने गया तो रिड्यूस रिड्यूस कंफ्लिक्ट जनरेट हो गया। ये स्टेटमेंट अपने आप में इतना पॉपुलर है कि हर दो साल में मैं देखता हूँ कहीं ना कहीं, आ, इस स्टेटमेंट को घुमा फिरा के पूछ लेते हैं, है ना। तो ये बात क्लैरिटी के साथ पहले बतानी जरूरी थी। चलिए अब बहुत सारा लंबा वीडियो बन जाएगा, तीन एग्जाम्पल सॉल्व करने हैं, तो यहाँ पे थोड़े थोड़े शॉर्टकट्स लूंगा, बट वो शॉर्टकट जो पहले आपको सॉल्व करा चुका हूँ सेम ग्रामर के साथ। तो देखिए ये सी एल आर वन या एल आर वन parser हमने बनाया, ये पूरा इसका कैनोनिकल कलेक्शन, सारा क्लोजर का सेट, और ये आइडिया आपको नजर आ रहा है। अब मैंने बोला अप्रोच क्या है एल एल आर का, अप्रोच ये है उन क्लोजर्स को ढूंढिए जिनका प्रोडक्शन पार्ट बिल्कुल सेम हो। और यहां मैं कॉन्सेंट्रेट करके बता दूं, मैं सिर्फ प्रोडक्शन की भी बात नहीं कर रहा, प्रोडक्शन पार्ट सेम होने से मतलब है इवन डॉट का पोजीशन सेम होना चाहिए, उसका एक एक कंपाइलर आइटम सेम होना चाहिए। देखो ऐसा कोई अपॉर्चुनिटी है क्या? तो एक तो सर मुझे मोटा मोटा ये नजर आ रहा है, it means I three and I six, ये दो क्लोजर्स हैं जिनको हमें हंड्रेड परसेंट ऑप्टिमाइज करने की कोशिश करनी चाहिए, बिकॉज फॉलो डिफरेंट है, बाकी सब सेम है। और कुछ ये रिडक्शन हुआ था देखो दो बार, सेम रूल स्मॉल, अच्छा ये वाला नहीं, हाँ ये वाला I four and I seven, let me note it down, फिर बाद में भूलेंगे। सो आई फोर आई सेवन दो और क्लोजर है जिनका बाकी सब एकदम सेम है, वेरी गुड। और कोई नजर आ रहा है ऐसा जो हमने मल्टीपल टाइम रिड्यूस किया हो? ये वाला था ना एट और नाइन। सो ये देखिए आप और तसल्ली से ऑब्जर्व कर सकते हैं, मोटे मोटे तीन क्लोजर्स हमें समझ आ रहे हैं जिनका जो एल आर आइटम है, जो पोजीशन डॉट है वो भी एकदम सेम है, but because of the different follow thing वो मल्टीपल टाइम हमें रिड्यूस हमने कर लिया। ठीक, अब ध्यान से देखिए, मैं अटेम्प्ट करता हूं दोनों को मर्ज करने का, है ना। अब जब मैं दोनों को मर्ज करूंगा तो जैसे ऑटोमेटा में फाइनाइट ऑटोमेटा हमने मिनिमाइज किया, वही आइडिया है। किसी भी एक को हटा दीजिए, एट और नाइन में मान लीजिए मैं I nine को हटा देता हूं, और अब देखो जब इनको मर्ज करने की कोशिश करूंगा, reduce to reduce to reduce to यहाँ पे आ जाएगा, बट कोई प्रॉब्लम हुआ नहीं क्योंकि वो सेल तो खाली था। दूसरी बात, अब जहां जहां भी आपने एट या नाइन इन शब्दों का इस्तेमाल किया उनको रिप्लेस करके एट नाइन कर दीजिएगा ताकि बाद में कंफ्यूजन ना हो। कहीं लिखा है क्या एट नाइन? हाँ देखो यहाँ पे शिफ्टिंग एट पे था तो अब ये एट नाइन कर देता हूँ, यहाँ पे सिर्फ नाइन पे था इसे एट नाइन कर देता हूँ। और किसी ने शिफ्ट किया था? जी नहीं। तो ये देखिए बहुत अच्छा एग्जाम्पल जहां पे हमने मर्ज करने की कोशिश की और मर्ज हो गया, कोई क्लैश नहीं हुआ, तो समझ आया ये खर्चा फालतू में हम कर रहे थे। एक क्लोजर कम हुआ, एक सेट कम हुआ। अगला अटेम्प्ट करते हैं फोर और सेवन।
फोर एंड सेवन। तो अगेन विद your permission मैं बड़े नंबर वाला हटा देता हूं सर, और ये रिड्यूस थ्री देखो इधर रखूंगा तो मुझे यहाँ भी कोई प्रॉब्लम होता नजर आ नहीं रहा। इसका नाम रख देता हूँ फोर सेवन, और फिर वही बात, अगर कहीं पर भी फोर या सेवन अकेला लिखा हो तो फोर सेवन कर दो, तब आप शिफ्ट फोर नहीं फोर सेवन पे करिएगा, four seven four seven and I think and this is also four seven. Follow कर पा रहे हैं? तो ये अटेम्प्ट भी सक्सेसफुल रहा, फोर सेवन को हमने मर्ज किया, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ। अगला देखिए थ्री एंड सिक्स, ये अटेम्प्ट करिए सर, ये मेरे को थोड़ा इंटरेस्टिंग लग रहा है। अब देखो मजे की बात क्या है, ये ऑलरेडी eight nine eight nine same हो चुका है, ये भी फोर सेवन हो चुका है, थ्री सिक्स को मैं कर ही रहा हूं, तो थ्री और सिक्स क्लैश नहीं है because they are going to be same. तो I think यहां भी मुझे कोई प्रॉब्लम होता नजर आ नहीं रहा, और जहां जहां पे सिर्फ थ्री या सिक्स लिखा है उसको थ्री सिक्स कर दीजिए। और कहीं पे लिखा है क्या? जी नहीं, ये रिड्यूस वाला मत करिएगा, फेयर इनफ। तो I think कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखिए बहुत आराम से हमने तीन क्लोजर, तीन स्टेट या तीन क्लोजर सही बोल रहा हूं, हमने यहां से हटाए और रिड्यूस करने के बाद भी, इसको मिनिमाइज करने के बाद भी कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ। तो अब इसका मतलब क्या है, ये ग्रामर एल आर वन तो था ही था, या सी एल आर वन तो था, बट अब ये ग्रामर एल एल आर वन भी है। और ये एक स्टैंडर्ड एग्जाम्पल है जहां मेरे ख्याल से पूरा लॉजिक हमने डिस्कस कर लिया है। प्रॉब्लम क्या था इन द इनिशियल स्टेप, बहुत खर्चा कर रहा था, उस खर्चे को कैसे कम करना है वो क्लोजर आइडेंटिफाई करने हैं जिनका you know production part एकदम सेम है, फॉलो पार्ट डिफरेंट है, मर्ज करने की कोशिश की, मर्ज किया और कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ। That is case number one. क्या और भी कुछ केस हो सकते हैं? हाँ, अब देखिए मैं तो वैसे ये चाहता हूं, अगर आप थोड़े हिम्मत रखते हैं तो इस वीडियो को यहाँ पॉज करिए। ये ग्रामर है, क्या करेंगे बताइए? पहले इस ग्रामर के लिए सी एल आर वन का पूरा क्लोजर सेट बनाइए, फिर उसका टेबल बनाइए, फिर उसको मिनिमाइज करने की कोशिश करिए, और तब आप इस कंक्लूजन पे निकलेंगे कि एल एल आर वन है कि नहीं। बट मैं ऐसा करूंगा तो वीडियो दो घंटे की बनेगी, तो मैं पहले से क्या करता हूँ, टेबल पे अभी नहीं जा रहा, ये देखिए इसका पहले से ही मैंने ये कैनन बहुत अच्छी राइटिंग में एकदम साफ सुथरा, एक एक मोती देखिए, एक एक शब्द मोती की तरह अलग से नजर आ रहा है, मजाक कर रहा हूँ। ये देखो पूरा हमने बना के रख लिया। अब ये आप चाहो तो ध्यान से एक बार पढ़ लेना, एक मिनट दिमाग लगा के ध्यान से देखना कि आप कंक्लूड करोगे कि हाँ सर इसमें कोई कॉलिजन नहीं है, एंड कॉलिजन नहीं है तो इसका मतलब ये जो हमारा ग्रामर हुआ ये ग्रामर सी एल आर वन है। अब स्टेप नंबर टू में क्या करना है, मैं टेबल नहीं बना रहा, हर बार टेबल बनाने की जरूरत नहीं, एग्जाम में भी टेबल बनाने इज नॉट एडवाइजेबल, तो आपको एकदम इतनी डेप्थ में नहीं लेके जाएगा। रेयरली कभी टेबल बनवाते हैं, पूछते भी तो एक आध फिल इन द ब्लैंक पूछ लेते हैं। अब आइडिया क्या है सर, आइडिया ये है, now this is the entire scheme, this is the entire scenario, और हमको यहाँ पर कोशिश करनी है, और कोशिश क्या करनी है सर, कोशिश करनी है इसको मिनिमाइज करने की। मिनिमाइज कैसे करते हैं, कोई भी वो दो क्लोजर ढूंढ निकालता है जिनका प्रोडक्शन पार्ट सेम हो, फॉलो डिफरेंट हो। आप देखना एक बार कोई मिलेगा क्या आपको, ट्राई करो।
फिर वीडियो पॉज करके ट्राई करना, मैं कंक्लूजन बता रहा हूँ, पूरा देखने के बाद आपको समझ आएगा ऐसा स्कोप ही नहीं है। So you will not find two different closures जिनका प्रोडक्शन पार्ट सेम हो और फॉलो पार्ट डिफरेंट हो। अब क्या करेंगे, है ना? तो इसमें एक बड़ा कंसेप्चुअल डाउट आ जाता है, इसको आंसर क्या करें? तो आंसर इज, हमने कोशिश की बट यहाँ पर मिनिमाइजेशन का स्कोप ही नहीं है। इसका मतलब ये parser या ये ग्रामर ऑलरेडी मिनिमाइज्ड है और इसका मतलब इसको LALR1 भी बोलेंगे। कुछ लोग सोचते हैं मिनिमाइज तो नहीं कर पाए तो नहीं हुआ, नहीं सर, हाँ, क्योंकि ऑलरेडी मिनिमाइज्ड है तो this is CLR as well as this is also LALR1। Follow कर पा रहे हैं? तो I hope इसमें भी कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। So this is the second idea जहां पर स्कोप ही नहीं है, स्कोप नहीं है तो उसको भी हम LALR1 declare कर देते हैं। Now let me come to the third idea. ये मैं वही लिख रहा हूँ, there is no scope, अगर कोई भी दो स्टेट सेम नहीं है you can declare that ये CLR1 LALR दोनों है। Now this is one more grammar. Again now what do I expect? आप इसे पॉज करिए, पॉज करने के बाद पूरा का पूरा CLR बनाइए। ये ग्रामर CLR है, ये मैं आगे से आपको बता रहा हूँ। पूरा टेबल बनाइए, भरिए और फिर इसको मिनिमाइज करने की कोशिश करिए, स्कोप ढूंढिए। अब जब स्कोप ढूंढेंगे तो क्या होगा, वहां से मैं आगे चलता हूँ। तो ये देखिए पूरा एक कैनोनिकल कलेक्शन हमने बना के रख लिया और तेरह क्लोजर आई नॉट से ट्वेल्व तक टोटल थर्टीन आए। और अब हम अटेम्प्ट क्या करेंगे, कॉमन ढूंढने का। तो जल्दी से अगर मैं आपका ध्यान दिलाऊं, बाकी हो सकता है कोई स्कोप या हो या ना हो, आई फाइव एंड आई नाइन इन पे ध्यान दीजिए। A to D, B to D, A to D, B to D दोनों रिड्यूस हुआ है, हालांकि क्लैश नहीं है क्योंकि वो एंट्री करेगा ए में, फॉलो में करता है, वो एंट्री करेगा सी में, इधर ये सी में करेगा, ये में करेगा, तो कोई कॉलिजन नहीं है as far as C L R one is concern. But अब आप मुझे बताओ जब मैं इनको मर्ज करने की कोशिश करूंगा तो क्या होगा? अगर शॉर्ट में बोलूं, rule number one, number two, number three, number four, so this is like rule number five and this is rule number six, rule number five, rule number six. हाँ, पूरा टेबल नहीं बनाता, जल्दी से बस आपको ध्यान दिलाता हूं। टेबल में दो रोज होंगी, आई फाइव और आई नाइन, और दो कॉलम में अपने काम के रख लेता हूं ए और सी। आई फाइव में ए में ऊपर वाला रूल यानी कि रूल नंबर फाइव रिड्यूस हुआ होगा, और सी में रूल नंबर ये नीचे वाला यानी कि रूल नंबर सिक्स रिड्यूस हुआ होगा। ऑन द कॉन्ट्ररी इधर देखेंगे, इधर सी में ए वाला यानी कि रूल नंबर फाइव और इधर सिक्स वाला रिड्यूस हुआ होगा। यही कहानी है, है ना? पूरा टेबल बनाने का एफर्ट बचा रहा हूँ, जो पैटर्न है वो दिखा रहा हूँ। सर अब जब आप इन दोनों को मर्ज करने की कोशिश करेंगे, do you see a problem? ये reduce five, reduce six, reduce five, reduce six, यहाँ क्लैश हो रहा है। और मैं आपको पहले भी बोल रहा था ना, अगर आप मर्ज करने की कोशिश करते हैं तो शिफ्ट रिड्यूस क्लैश कभी नहीं हो सकता, अगर होगा तो रिड्यूस रिड्यूस क्लैश होगा, वो एग्जाम्पल है इस बात का। तो तीसरा फाइनल ग्रामर हमारी है जो कि सी एल आर वन है, लेकिन जब, और इसमें ऑप्टिमाइजेशन का मिनिमाइजेशन का स्कोप भी है, बट जब हमने एग्जीक्यूट करने की कोशिश की तो क्लैश हो गया, कॉलिजन हो गया, कंफ्लिक्ट हो गया, और इसी वजह से हमें कंक्लूड करना पड़ा कि now this grammar is not L L R one. मैंने कोशिश की है सर कि पूरी बॉटम अप हायरार्की बहुत शानदार तरीके से पढ़ाऊं। ना अगेन अगर मैं दोबारा इस वाले आइडिया पे जाऊं तो क्या एल एल आर और C L, C L R same है? लास्ट ग्रामर इसका एग्जांपल है। जी नहीं, कुछ ग्रामर ऐसी हो सकती हैं जो सी एल आर या एल आर वन हो बट एल एल आर नहीं हो, तो ये दोनों के बीच में कहीं आ जाता है। और जैसा मैंने पहले भी बोला था, ये सबसे प्रैक्टिकल आइडिया, इंडस्ट्री में हम आमतौर पर कोशिश करते हैं एल एल आर वन पे ही जाएं, तो कभी-कभी रेयरली ऐसा होता है कि ग्रामर इतनी कॉम्प्लेक्स इसके काबू में नहीं आ रही तो हमें ऊपर जाना पड़ेगा, है ना। अब बाकी एल एल वन से तो एल एल वन तो नटखट you know naughty है, वो कैसे भी काम करता है, कभी मन होता है तो काम करता है, मन होता है तो काम नहीं करता। तो पूरा ऑब्जर्वेशन समझ आया होगा, कमेंट करके मुझे बताइएगा। कहानी पूरी चल रही है कि और बॉटम अप parser में किसी भी अप्रोच में कोई भी डाउट या कंफ्यूजन है, फर्दर कोई वीडियो चाहते हैं तो बताइए, because then otherwise I will continue with operator precedence parser और जो आगे की कहानी है which is like syntax directed translation. Yes, फिलहाल इस वीडियो का क्वेश्चन है क्या L A L R is the most powerful, because सबसे लास्ट में पढ़ रहे हैं और ऑप्टिमाइज करने की कोशिश की है। बहुत सिंपल सिंपल ही क्वेश्चन मैं पूछता हूँ so that everybody can attempt, but मैं देखता हूँ बहुत लोग आंसर नहीं करते। प्लीज आंसर करिए, तभी हमें पता लगेगा कि वेदर बात आप तक पहुंच रही है कि नहीं। सेवेंटी परसेंट से ज्यादा वो बच्चे हैं जो वीडियोस देखते हैं बट सब्सक्राइब नहीं करते। आप अगर बीटेक कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं या पास आउट हैं, सी एस I T से रिलेटेड सारा कंटेंट इस चैनल पे हम लाते रहते हैं। प्योर एकेडमिक कंटेंट भी आपको मिलेगा, जॉब नोटिफिकेशंस भी हम लाते हैं, इन जनरल डिस्कशन भी करेंगे, तो बहुत सारा वैल्यूएबल कंटेंट है। सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन प्रेस करेंगे तो बहुत फायदा आपको भी होगा और हमें भी मोटिवेशन मिलेगा, हमारा काम उसी से आगे बढ़ेगा। Yes, thank you so much. भगवान आप सभी को खुश रखे। जय हिंद, जय भारत।
दोस्तों, अगर आप मुझसे सारा सिलेबस डेली थ्री आवर्स लाइव पढ़ना चाहते हैं तो गेट कैटेगरी के अंदर सब्सक्राइब करिए अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर, रेफरल कोड यूज करिए K G Y T ten percent discount के लिए। बाकी सारी इंफॉर्मेशन के लिए वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा।